ओम नमः शिवाय। आज की इस वीडियो में मैं आपको सोलह सोमवार के व्रत की कथा सुनाऊंगी। इस कथा को सुनने मात्र से हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो आइए कथा शुरू करते हैं। एक समय श्री महादेव जी पार्वती के साथ भ्रमण करते हुए मृत्युलोक में अमरावती नगर में आए। वहाँ के राजा ने शिव मंदिर बनवाया था, जो कि बहुत ही ज़्यादा भव्य और बहुत ही ज़्यादा सुंदर था, मन को शांति पहुंचाने वाला था। भ्रमण करते समय शिव पार्वती भी वहां पर ठहर गए। पार्वती ने कहा, हे नाथ, आओ आज इसी स्थान पर चौसर पासे खेलें। खेल शुरू हुआ। शिवजी कहने लगे, मैं जीतूंगा। इस तरह उनकी आपस में वार्तालाप और बहस होने लगी। उस समय पुजारी जी पूजा करने वहां पर आए। पार्वती ने पूछा, पुजारी जी बताइए जीत किसकी होगी? पुजारी बोला, इस खेल में महादेव के समान कोई दूसरा पारंगत नहीं हो सकता, इसलिए महादेव जी ही ये बाजी जीतेंगे। लेकिन हुआ उल्टा, जीत पार्वती की हुई। तो पार्वती ने पुजारी को कोढ़ी होने का श्राप दे दिया कि तूने झूठा भाषण दिया है। अब तो पुजारी कोढ़ी हो गया। शिव पार्वती दोनों वापस चले गए। कुछ कुछ समय के बाद वहां पर अप्सराएं पूजा करने आईं। अप्सराओं ने पुजारी के कोढ़ी होने का कारण पूछा। पुजारी ने सब बातें बता दी। अप्सराएं कहने लगी, पुजारी जी आप सोलह सोमवार का व्रत कर लो, शिवजी प्रसन्न होकर के आपके सब संकट दूर कर देंगे। पुजारी ने अप्सराओं से व्रत की विधि पूछी। अप्सराओं ने व्रत करने और व्रत के उद्यापन करने की सारी विधि बता दी। पुजारी जी ने विधि पूर्वक श्रद्धा भाव से व्रत शुरू किया और अंत में व्रत का उद्यापन भी कर दिया। व्रत के प्रभाव से पुजारी का जो शरीर है वो कांतिमान हो गया, वो रोगमुक्त हो गए। कुछ दिनों बाद शंकर पार्वती फिर से उस मंदिर में आए तो पुजारी को रोगमुक्त देखकर पार्वती ने पूछा, मेरे दिए हुए श्राप से मुक्ति पाने का तुमने कौन सा उपाय किया? पुजारी ने कहा, हे माता, अप्सराओं ने मुझे सोलह सोमवार के व्रत की विधि और विधान बताया था, इससे मेरा सारा कष्ट दूर हो गया है। पार्वती जी ने भी पूरे सोलह सोमवार का व्रत पूजन किया, जिससे उनसे रूठे हुए कार्तिकेय जी भी अपनी माता से प्रसन्न होकर के आज्ञाकारी हो गए। कार्तिकेय जी ने पूछा, हे माता, क्या कारण है कि मेरा मन सदा आपके चरणों में लगा रहता है? पार्वती ने कहा कि कार्तिकेय, सोलह सोमवार के व्रत का जो महात्म्य है उसके अनुसार ही तुम मेरी आज्ञा के आज्ञाकारी हुए हो। तब कार्तिकेय जी ने भी इस व्रत को किया तो उनका जो बिछड़ा हुआ मित्र था वो मिल गया था। अब मित्र ने भी इस व्रत को अपने विवाह होने की इच्छा से किया।
फलतः वह विदेश गया। वहाँ के राजा की कन्या का स्वयंवर था। राजा ने प्रण किया कि हथिनी जिस व्यक्ति के गले में वरमाला डाल देगी, उसी के साथ राजकुमारी का विवाह करूँगा। यह ब्राह्मण मित्र भी स्वयंवर देखने की इच्छा से वहाँ एक और जाकर बैठ गया। हथिनी ने इसी ब्राह्मण मित्र को माला पहनाई तो राजा ने बड़ी धूमधाम से अपनी राजकुमारी का विवाह उसके साथ कर दिया। उसके बाद में दोनों सुखपूर्वक रहने लगे। एक दिन राजकन्या ने पूछा, हे नाथ, आपने कौन सा पुण्य किया जिससे हथिनी ने आपके गले में वरमाला पहनाई? ब्राह्मण पति ने कहा, मैंने कार्तिकेय जी द्वारा बताए हुए सोलह सोमवार का व्रत पूर्ण विधि विधान सहित श्रद्धा भक्ति से किया, जिसके फल के कारण मुझे तुम्हारी जैसी सौभाग्यशाली पत्नी मिली। अब तो राजकन्या ने भी सत्य सत्यपुत्र प्राप्ति के लिए व्रत किया और सर्वगुण संपन्न पुत्र को प्राप्त किया। बड़े होकर के पुत्र ने भी राज्य प्राप्ति की कामना से सोलह सोमवार का व्रत किया। राजा के देवलोक होने पर इसी ब्राह्मण कुमार को राजगद्दी मिली। फिर भी वह इस व्रत को करता रहा। एक दिन उसने अपनी पत्नी से पूछा कि पूजा सामग्री शिवालय ले चलने को कहा, परंतु उसने पूजा सामग्री अपनी दासियों द्वारा भिजवा दी। तब राजा ने पूजन समाप्त किया तो आकाशवाणी हुई कि हे राजा, तुम इस पत्नी को त्याग दो, नहीं तो राजपाट से हाथ धोना पड़ेगा। प्रभु की आज्ञा मानकर उसने अपनी पत्नी को महल से निकाल दिया। तब वह अपने भाग्य को कोसती हुई एक बुढ़िया के पास गई और अपना दुखड़ा सुनाया। तब बुढ़िया को बताया, मैं पूजन सामग्री राजा के कहे अनुसार शिवालय में नहीं ले गई और राजा ने मुझे निकाल दिया। बुढ़िया ने कहा, तुझे मेरा काम करना पड़ेगा। उसने स्वीकार कर लिया। तब बुढ़िया ने सूत की गठरी उसके सिर पर रखी और बाजार भेज दिया। रास्ते में आंधी आई तो सिर पर रखी गठरी उड़ गई। बुढ़िया ने डांट कर उसे भगा दिया। अब रानी बुढ़िया के यहाँ से चलते चलते एक आश्रम में पहुँची। गुसाई जी उसे देखकर ही समझ गए कि ये उच्च घराने की अबला विपत्ति की मारी है। वे उसे धैर्य बंधाते हुए बो, बोले, बेटी तू मेरे आश्रम में रह, किसी तरह की कोई चिंता मत कर। रानी आश्रम में रहने लगी, परंतु जिस वस्तु को वह हाथ लगाती वो सब वस्तु खराब हो जाती। यह देखकर गुसाई जी ने पूछा, बेटी किस देव के अपराध से ऐसा होता है? रानी ने बताया कि मैंने अपने पति की आज्ञा का उल्लंघन किया और शिवालय में पूजन के लिए नहीं गई, इससे मुझे घोर कष्ट उठाने पड़ रहे हैं। गुसाई जी ने शिव जी से उसके कुशल क्षेम के लिए प्रार्थना की और कहा कि बेटी तुम सोलह सोमवार का व्रत विधि विधान के अनुसार करो। तब रानी ने विधि पूर्वक व्रत पूर्ण किया। व्रत के प्रभाव से राजा को रानी की याद आई और दूतों को उसकी खोज में भेजा। आश्रम में रानी को देख दूतों ने राजा को बताया। तब राजा ने वहां जाकर के गुसाई जी से कहा, महाराज ये मेरी पत्नी है, मैंने इसका परित्याग कर दिया था, कृपया इसे मेरे साथ जाने की आज्ञा दे दें। शिवजी की कृपा से हर वर्ष सोलह सोमवार का व्रत करते हुए वे आनंद से रहने लगे और अंत में शिवलोक को प्राप्त हुए। तो फ्रेंड्स, ये थी वो कथा जो हम सोलह सोमवार के व्रत में ज़रूर सुनते हैं। इसके बिना सोलह सोमवार की जो पूजा है वो अधूरी मानी जाती है। सोलह सोमवार का जो व्रत होता है वो बहुत ही ज़्यादा पुण्यकारी होता है, हमारी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करता है। बहुत ही कठिन व्रत माना जाता है ये। और इससे संबंधित नियम क्या होते हैं, कैसे इस सोलह सोमवार का पूजन किया जाता है, कैसे इसका व्रत किया जाता है, उद्यापन किया जाता है, शिव का पूजन कैसे किया जाता है, सावन में शिव जी का पूजन कैसे करें, इससे संबंधित बहुत सारे वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। तो आप हमारे चैनल पे इसी प्रकार से बने रहें और उन सभी वीडियोज़ को आप चेकआउट ज़रूर करें। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। वीडियो यदि आपको थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अगर आज आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखना।